क्या नाम है?
हमारा नाम है सरोज वाजपेयी।
कहाँ?
हम यहीं के हैं।
छतरपुर।
हाँ, इसी मंदिर में आते हैं, कई साल हो गए हम लोगों को, हम रोज आते हैं।
इस मंदिर में कथा चल रही है, क्या कहते हैं?
हाँ, कथा चल रही, हमको बहुत अच्छा लगा। और ये पंडित जी हैं इस मंदिर के, अभी ग्यारह साल की है वो, ग्यारह साल की है वो, हम लोगों को बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छी भागवत पढ़ती है।
ग्यारह साल की उम्र में छोटी बच्ची आपको कथा सुना रही है, सुनने में कैसी लगती है जब बच्ची की आवाज़?
हाँ हाँ हाँ, कथा सुना बहुत अच्छी, इतनी अच्छी आवाज़ है, बहुत अच्छी आवाज़ है। हम लोगों को सबको बहुत अच्छा लगता है, सबको ये आता है। और बागेश्वर धाम के भी आते हैं ना, बागेश्वर धाम के पंडित जी, उनकी कल मम्मी आई थी आशीर्वाद देने।
बच्चे के लिए क्या कहना चाहेंगे? छोटे छोटे बच्चे मोबाइल चलाते हैं, कहीं घूमने का प्लान करते हैं, कहीं छुट्टी आए, लेकिन सिद्धेश्वरी देवी को इस टाइम पर नगरवासियों कथा सुना रही है।
अब ये तो ऐसा है कि अब बच्चा कौन कैसा निकल जाए, ये तो बच्चे के ऊपर होता है, किसी को किस में रुचि है बच्चे के ऊपर होता है। उसको रुचि थी, बिंद्रा बन गई, अध्ययन किया उसने है। हर बच्चा अपनी अपनी रुचि से करता है, नहीं होता बताओ आप।
सबसे अच्छा क्या लगता है कथा में जब आप कंटिन्यू दो तीन तीन दिन से सुन रहे हैं, तो क्या लगता है सबसे अच्छा बच्चे को?
अब रोज का अध्ययन होता है, वो तो रोज अच्छा लगता है, हर अध्ययन होता है रोज का एक, तो सब अच्छा लगता है।
हमारा नाम है किरण सोलंकी।
कहाँ है?
हम यहीं छतरपुर के हैं, यहीं की बच्ची है, यहीं पीछे हमारा मकान है और बचपन से इस मंदिर में आ रहे हैं।
अब यहाँ पर कथा चल रही है सिद्धेश्वरी देवी,
हाँ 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 हाँ, रिद्धेश्वरी देवी।
ग्यारह साल की उम्र, आप कथा सुनते कैसी लग रही है?
हाँ, हमको उनकी कथा बहुत अच्छी लग रही है। लग रहा कि साक्षात जैसे भवानी मंदिर से आके बैठ के कथा स्वयं सुना रही हूँ। उसका वो भक्ति भाव और वो प्रेम और वो मधुर और सुरीली वाणी, और ऐसे लग रही कोयल जैसी, ऐसी कोकला जैसी वाणी बोल रही है बच्ची, कहीं इतनी अटकल नहीं आ रही उसकी कथा कहने में। बहुत अच्छी कथा कह रही है। हमारा तो मन इतना भाव विभोर हो जाता है कि उसको अपनी गोदी में लेके कितना ना उससे अपना मन की कह।
ग्यारह साल की उम्र है, अच्छी कथा सुनती है।
हाँ,
अधिकांश कथावाचक देखे जाते हैं बीस पच्चीस साल से ज़्यादा के ही रहते हैं जो कथा सुनाते हैं।
वो बच्ची है, उस पे माँ जगदम्बा भवानी की कृपा है, माँ सरस्वती की है। स्वयं ऐसा लग रहा है कि स्वयं माँ सरस्वती बोल रही हूँ। सिर्फ जिस पे ईश्वर की कृपा होती है, ना बच्चा होता है ना बड़ा होता है। बचपन से ही ईश्वरीय दिखने लगता है, ईश्वर का प्रताप पूर्ण और उनके पूर्वजों का पूर्ण प्रताप, जो उनके इतनी प्यारी बेटी बच्ची हुई उनके यहाँ, जो कि जो उनके पूर्वजों का पूर्ण प्रताप, उनके माता पिता दादा दादी का, जो इतनी भक्ति भाव है उस बच्ची के अंदर।
पंडित महेश कुमार शास्त्री अवस्थी जी।
ये कांच मंदिर के पुजारी हैं।
आपके मंदिर में कथा चल रही श्रीमद् भागवत क्या कहना चाहेंगे?
जी, बड़ी खुशी की बात है, छोटी सी बालिका हमारे छतरपुर की ही है। हमारे शुक्ला जी श्री ज्योति प्रकाश शुक्ला जी, जिनकी बालिका, जिनको हम काफ़ी समय से तैयार करते, कब पहले वृंदावन भी भेजा, फिर यहाँ भी हमने प्रयास किया उसको तैयार करने का। आज इस मुकाम तक पहुंची है कि जो कि कथा सुना रही है, बहुत ही सरल भाषा से बड़ी ए, सुंदर कथा करती है।
छोटी सी बच्ची ग्यारह साल इतना लगाव कथा से, अध्यात्म से,
जी जी, ये तो ईश्वर की ही कृपा होती है। संसार में हर प्रकार का इंसान आता है, ईश्वर उसको निमित्त बना के भेजता है। इस बालिका को शायद इस कथा के लिए ही भेजा है भगवान ने, उसको ऐसा रचा है कि बचपन से ही वो उसको संसारिक खेल से कोई लेना देना नहीं, बच्चों के साथ कोई खेलती नहीं, वो अध्यात्म में पढ़ती है और वही ज्ञान उपदेश करती है, सीखती है और दूसरों को भी बताती है।
क्या लग रहा है आपको कि सनातन के प्रति छोटे छोटे बच्चे भी जागृत हो रहे हैं और प्रभावित भी हो गए रिद्धेश्वरी देवी की कथा से?
ये सनातन धर्म का प्रचार ही है और ऐसे ही बच्चों के द्वारा हमारे जो संस्कारिक बच्चे जो होते हैं तो हमारा सनातन धर्म आगे बढ़ता है, क्योंकि ये अभी अबोध बालक है, वो इतना तो वो नहीं है उसको संसारिक, लेकिन सनातन धर्म के प्रति, अपने परमात्मा के प्रति और इतना उसको लगाव है कि हम कितनी कथा कहें, कितनी लोगों को सुनाएं और संसार में परिवर्तन हो, संस्कार आवे, हमारे भारतवर्ष का नाम हो और छतरपुर का जो है नाम हो गई होगा।
पहले तो परिचय पंडित जी आपका।
हम युग कुमार गौतम शास्त्री जी वाराणसी से, ग्राम मोतीगढ़ से।
जी, यहाँ पर कथा चल रही है छतरपुर नगर में, छोटी सी बच्ची सुना रही है, आप भी सुन रहे हैं डेली वहाँ बैठ रहे हैं, क्या
ये बहुत हम हिंदू सनातनियों के लिए बहुत गौरव की बात है कि हम जो है देख रहे हैं कि आज की संस्कृति जो पहले गड़बड़ा चुकी थी बीच में, जो आज बढ़ रही है, उसके लिए हमें बहुत अच्छा लग रहा है कि चलिए हमारे हिंदू संस्कृति में सभी लोग जो है इसी प्रकार से जागरूक हो रहे हैं। जैसे मान लीजिए जैसे तिलक लगाना, सभी लोग तिलक भी लगा रहे हैं, तो अब यह धीरे धीरे हिंदू संस्कृति में हमारी में परिवर्तन आ रहा है और इसको देख करके समस्त नगरवासियों को और समस्त हिंदुओं के लिए बहुत बड़े गौरव की बात है कि चलिए हमारे जो है और हिंदू धर्म में इस प्रकार से छोटी से छोटी बालिकाएं आज श्रीमद् भागवत रूपी कथामृत का सभी को भक्तों को पान करा रही हैं, रस पान करा रही हैं, तो यह हमारे हिंदुओं के लिए बहुत अच्छी बात है।
क्या कहेंगे नगर में क्या प्रभाव देखने को मिलेगा और क्या बच्चों के प्रति किस प्रकार से जागरूकता देखने को मिलेगी?
बच्चों के प्रति इस प्रकार से हमको जागरूकता मिल रही है कि बच्चों के अंदर ये देखा जा रहा है कि हाँ, अब वो हिंदू सनातनी की ओर बढ़ रहे हैं। अभी जैसे पहले बच्चों को देखते थे कि बच्चे सुबह उठ करके ऐसे ही चल दिए, लेकिन अब ज्यादातर बच्चे नहा धो करके हनुमान चालीसा का पाठ करके और इस प्रकार से अपने घर से फिर बाहर स्कूल के लिए जाते हैं। तो आज हमको यह देखने में मिल रहा है कि ये हमारे हिंदुओं के लिए बहुत अच्छी बात है।
आचार्य अमलेश चतुर्वेदी।
क्या कहेंगी कथा छोटी बच्ची के द्वारा सुनाई जा रही है, आप लोग प्रतिदिन रसपान करते हैं, क्या कहेंगे?
मैं ये कहना चाहूँगा कि आज के युग में पाश्चात्य सभ्यता के पीछे दुनिया भाग रही है, हम संस्कार विहीन हो चुके हैं। लेकिन इस बच्ची में चार पाँच साल पहले देखा कि वो गुण है, उसकी लालसा थी कि हम भागवत कथा कहें, तो पहले मंचों पे जाती रही। मैं इसको वृंदावन ले गया, इनके माता पिता ने रिक्वेस्ट की तो हम इनको वृंदावन ले गए। तो वृंदावन में आचार्य श्री संजय जी संजय जी के सानिध्य में इन्होंने श्रीमद् भागवत का अध्ययन किया। पिछले साल तीन चार महीने रही वहाँ पे। इसके बाद फिर उन्होंने घर पे तैयारी की। और मेरा कहना ये है कि जो सनातन धर्म का हैरासमेंट हो रहा है, उसके एक पुनरुत्थान की दिशा में हमारा समाज जा रहा है। जब छोटे छोटे बच्चे इस तरह के भागवत और गीता से प्रेम रखेंगे तो बहुत बड़ी बात है।
छोटी सी बच्ची है, कथा सुना रही है, सनातन के प्रति अब बच्चे भी जागरूक हो रहे हैं, क्या फिर प्रभावित हो गए कुछ बच्चे, उनसे क्या लग रहा है?
क्या है, वो कथा तो सुना ही रही है, साथ ही साथ संस्कृत का भी उसको अच्छा अध्ययन है। तो संस्कृत का भी ज्ञान हमारे जो नए नव युवा पीढ़ी और छोटे बाल गोपाल हैं उनको भी इससे लगाव होगा। और संभवतः मुझे लगता है कि हमारा समाज पुनः सनातन की ओर जो है आकर्षित होगा और सनातन धर्म आगे बढ़ेगा।